इस वक्त की एनर्जी, इस वक्त की ऊर्जा आपकी क्या है, सो चेक करने वाली हूँ मैं। सो रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे बोलना चाहूँगी, कहना चाहूँगी कि नाम लेकर इस रीडिंग को देखें। आपके जो भी पर्सन हैं, जो भी आपके पार्टनर हैं या फिर जिस भी पर्सन के लिए आप इस Tarot card reading को देख रहे हैं, उनका नाम आप ज़रूर ले लें। उससे क्या होगा, देखिए आप जिसके लिए रीडिंग ले रहे हैं, उसकी जिसके लिए रीडिंग सुन रहे हैं, उनका नाम लेने से अगर आप रीडिंग को देखते हैं तो एनर्जीज ऑटोमेटिकली कनेक्ट होती हैं। जब आप नाम लोगे उस इंसान का, उस पर्सन का, ठीक है, जिसके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हो, तो जो वाइब्रेशन है, जो संदेश है, या आप नाम लोगे, जब आप नाम लोगे तो आपका ध्यान, आपका फोकस उस पर्सन पर जाएगा। जब आपका फोकस उस पर्सन पर जाएगा तो वाइब्रेशन बहुत तेज़ी से डेवलप होंगी, बहुत तेज़ी से ग्रो करेंगी और वो वाइब्रेशन कहीं ना कहीं उसको भी फील होंगी और उसकी एनर्जीज भी आपको फील होगी। तो ये होता है वाइब्रेशन और कनेक्टिविटी का, जो आपकी लाइफ में जिस तरीके से एनर्जीज ग्रो होती है या फिर आपको उन चीज़ों के बारे में पता चलता है। तो I hope कि आपने इस चीज़ को समझा होगा, अंडरस्टैंड किया होगा। तो आप नाम लेकर ही इस रीडिंग को देखें तो बहुत ज़्यादा आपको कनेक्टिविटी फील होगी। तो चलिए देखते हैं कि इस पर्सन के मन में, इस पर्सन के दिल में, दिमाग में आपको लेकर क्या फीलिंग्स हैं, क्या भावनाएं हैं इनकी और क्या एनर्जीज़ हैं। दूसरी चीज़, अगर आप किसी भी नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं गाइस और बहुत लंबे समय से, बहुत लंबे टाइम से आप लगातार इस नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं, ठीक है, और आपका कांटेक्ट आपके पर्सन के साथ नहीं हो रहा है या बहुत दिनों से आप उस, उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन आपका कांटेक्ट उनसे नहीं हो पा रहा है, ठीक है, तो फिर आ, ये जो रीडिंग मैं कर रही हूँ नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन वालों के लिए है। मतलब आपकी एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग आपका उस पर्टिकुलर इंसान के साथ, उस पर्सन के साथ कब कांटेक्ट आपका होगा, किस दिन कांटेक्ट होगा और टाइमिंग क्या होगी कांटेक्ट की, जब वो आपसे कांटेक्ट करेंगे। इस पर मैंने थोड़े दिन पहले एक वीडियो बनाया था। आ, अगर आप मेरे चैनल पर फॉलो अप मुझे करते हो और बहुत लंबे टाइम से आप मुझे फॉलो कर रहे हो तो डेफिनेटली आपने वो वीडियो देखा होगा।
और वो वीडियो से मतलब आप ये समझ लीजिए बहुत सारे लोगों का जो टाइमिंग मैंने बताई थी उस टाइमिंग पर ही उनका मैसेज आया, पार्टनर का उसी टाइम पर कॉल आना, मैसेज आना, या जो मैंने समय बताया था या जो मैंने एंजल नंबर बताए थे, कुछ ऐसी चीज़ें मैंने उस वीडियो में बनाया था, उस यूट्यूब पर वीडियो पड़ा भी होगा वो आप देख लीजिएगा। मेरे ख्याल में सात से सात आठ दिन पहले का भी वीडियो है और एक वीडियो पहले का है, आप सर्च कर सकते हैं उस वीडियो को। उस वीडियो से काफ़ी सारे लोगों के पर्सन के जो है वो मैसेज उसी टाइम पर आए और एंजल मैसेज भी उसी टाइम पर मिले, रिसीव हुए। तो काफ़ी ज़्यादा मतलब पॉजिटिव रिजल्ट रहा उस वीडियो का। तो आज आप लोगों की ही डिमांड पर मैं अगेन और अगेन इस वीडियो को लेकर आई हूँ, लेकिन एनर्जीज आज के वीडियो में क्या होगी ये देखने पर पता चलेगा कि क्या एनर्जीज इस समय की हो रही हैं और इस समय के हिसाब से आपके पर्सन का कॉल मैसेज आएगा कि नहीं आएगा, और आएगा भी तो वो कब आएगा। और रीडिंग को पूरा देखिए, स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि स्किप करेंगे आप तो फिर आपका छूट जाएगा एनर्जीज। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपकी एनर्जीज़ को चेक करूंगी कि आपकी एनर्जीज़ क्या है, देन आपके पर्सन की एनर्जीज़ को चेक करूंगी। तो मैंने कार्ड सफल कर लिए हैं और आपकी एनर्जीज़ बहुत ही ज़्यादा स्ट्रक हो रही है इस वक्त। एनर्जीज़ ऐसा आ, मुझे बता रही है कि मुझे लग रहा है कि काफ़ी लंबे टाइम से नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है। डेफिनेटली कार्ड यहाँ पर यही कह रहे हैं, भाई सोच बहुत ज़्यादा रहे हो आप, दिल टूट रहा है आपका। तो थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जीज़ यहाँ पर क्या बता रही है? थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जीज़ ये बता रही है कि लाइफ में, आपकी रिलेशनशिप में, आपकी लाइफ में आपके हिसाब से कुछ नहीं हो रहा। एनर्जीज यहाँ पर ये कह रही है कि आप जो चाह रहे हो वो चीज़ें आपके हिसाब से हो ही नहीं रही हैं। आप करियर में, अगर मैं करियर की बात करूँ, क्योंकि इस कार्ड को मैं जो ऊर्जा है उसके हिसाब से लूँगी, तो अगर मैं करियर की बात करूँ तो करियर में भी कहीं कहीं, क्योंकि जनरल रीडिंग है, जनरल कलेक्टिव टाइमलेस रीडिंग है, ठीक है, तो सबके साथ एक जैसी मैच नहीं करेगी, जिसके साथ मैच करती है इस चीज़ को भी ध्यान में रखिएगा कि जिस किसके साथ मैच करती है, डिपेंड करता है आपकी सिचुएशन के साथ मैच करती भी है कि नहीं करती। तो कहीं कहीं मेरे को करियर में ऐसी स्थिति दिखाई दे रही है कि बहुत ज़्यादा आप मेहनत कर रहे हो, बहुत ज़्यादा, और वो मेहनत का रिज़ल्ट आपको उतना नहीं मिल रहा जितना आप मेहनत कर रहे हो या जितना आप आप डिज़र्व करते हो, ठीक है। तो करियर में कहीं ना कहीं आ, बहुत ज़्यादा चीज़ें डिस्टर्ब हो रही हैं। वहीं अगर रिश्ते की बात करें, रिलेशनशिप की बात करें, आपकी मैरिड लाइफ की बात करें, आपकी लव लाइफ की बात करें, तो मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ कि भाई कहीं ना कहीं चिंताएं बन जो है वो आपकी बन रही हैं, चिंताएं बहुत ज़्यादा हो रही हैं।
और बहुत लंबे समय से, लंबे टाइम से आपको चिंताओं ने घेर रखा है। ओवर थिंकिंग आप बहुत ज़्यादा कर रहे हो, स्ट्रेस आपको बहुत ज़्यादा हो रहा है। हेल्प आपको जो है पर्सन की, अगर मैं बोलूँ कि फैमिली की तरफ से, तो आपको हेल्प नहीं मिल रही है, या फिर कहीं ना कहीं रुकावटें भी उन्हीं की तरफ से आ रही हैं। जो आपके पर्सन है, जो आपके पार्टनर है, उनकी फैमिली की तरफ से काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ आ रहे हैं। मतलब अगर मैं बात करूँ तो चिंता आपको हो रही है, क्योंकि जो पर्सन कल तक आपके साथ रिलेशनशिप में थे और उनके साथ आपका एक मधुर रिश्ता था, एक ब्यूटीफुल एनर्जीज यहाँ पर मैं देख रही हूँ, और कहीं ना कहीं पहले जो आपका पर्सन था उनकी फैमिली भी आपको सपोर्ट कर रही थी उस टाइम पर, और फैमिली का पूरा सहयोग था। वही चीज़ें आज आपकी बिल्कुल चेंज होती हुई मुझे दिखाई दे रही हैं। आज आपके हालात ऐसे हो गए हैं इस टाइम पर, जो एनर्जीज यहाँ दिख रही है उसके हिसाब से मैं देखूँ तो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चल रहा है आपका, आपके रिलेशनशिप में बहुत लंबे टाइम से नो कॉन्टैक्ट चल रहा है और वो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन आपका ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है। चीज़ें ठीक होती हैं, मैं ये नहीं बोलूँगी, कहीं कहीं मुझे दिख रहा है कि आपकी चीज़ें ठीक होती हैं, आपका रिश्ता भी ठीक हो जाता है और आपको लगने लगता है कि अब अब सब कुछ ठीक हो जाएगा और अब कभी चीज़ें ख़राब नहीं होंगी। लेकिन यहाँ पर थ्री ऑफ सोर्ड्स मुझे क्या कह रहा है कि लगातार कुछ ना कुछ ऐसा होता रहता है। हो सकता है कि थर्ड पर्सन भी हो, एनर्जीज़ को मैं अभी और चेक करूँगी, क्योंकि यहाँ पर थ्री ऑफ सोर्ड्स आपकी चिंता को बता रहा है, आपके दिल टूटने को बता रहा है, आपके एफर्ट्स को बता रहा है, आपकी फीलिंग एलोन को बता रहा है। इस समय आपकी लाइफ में परेशानियाँ आ रही हैं, रिश्ते में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस हो रहा है, जिनकी वजह से मतलब एक एनर्जीज प्रॉपर तरीके से कहीं ना कहीं आपके मन में एक आ, कहते हैं ना कि आ, बहुत ज़्यादा उथल पुथल मच जाती है कि भाई चीज़ें कैसे ठीक होंगी। कन्फ्यूज़न बहुत है, क्लियरिटी बिल्कुल नहीं है, फैमिली आपके पर्सन की बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर रही है, चिंताएं जो है वो बढ़ती जा रही हैं रिश्ते में, दिल जो है वो टूट रहा है, रातों में जाग रहे हो। तो ये एनर्जीज़ यहाँ पर मुझे आपके रिश्ते की आपकी तरफ से दिखाई दे रही है। दूसरी चीज़, कहीं ना कहीं मैंने जैसे स्टार्टिंग में जब मैंने किया था तो मैंने आपको ये बोला था कि करियर में भी कुछ चीज़ें डिस्टर्ब हो रही हैं। तो एनर्जीज़ यहाँ पर जो एक बात और भी कह रही है, कार्ड यहाँ पर एक चीज़ और भी कह रहे हैं कि देखो करियर में जो प्रॉब्लम्स आप अभी फेस कर रहे हो इस टाइम पर, अगर आप करियर में प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हो ना, तो वो भी कहीं ना कहीं आपके रिश्ते की वजह से ही हो रही है। मतलब क्या हो रहा है कि रिश्ते में आपके इस समय बहुत डिस्टर्बेंस है, और जब रिलेशनशिप में डिस्टर्बेंस होता है तो फिर कहीं ना कहीं मन जो है वो किसी भी चीज़ में नहीं लगता है। चीज़ें आपके हिसाब से नहीं हो रही हैं क्योंकि आपने जो चीज़ें सोची थी जो आपने मन बनाया था, जो उम्मीद थी, वो उम्मीद तो यहाँ पर मुझे थ्री ऑफ सोर्ड्स में जाती हुई दिखाई दे रही प्रेजेंट सिचुएशन। तो फ्यूचर तो मैं अभी देखूंगी कि फ्यूचर में क्या है, लेकिन प्रेजेंट सिचुएशन ऐसी दिखाई दे रही है जो कि काफ़ी ज़्यादा आपको स्ट्रेस दे रही है। तो ये एनर्जीज़ आपकी आ रही है। I hope कि आपकी एनर्जीज़ जो है वो आप बताएंगे कि कितना जो एनर्जीज़ है वो आपको रेजोनेट की है इस वक्त की जो मैंने आपको बताई है। एंड अभी मैं एनर्जीज़ आपके पर्सन की चेक करती हूँ कि उनकी एनर्जी आपके लिए क्या है और वो इस वक्त अगर आपका नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है तो वो कैसा फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, वो क्या वो वापस आने के बारे में बात आ, करेंगे आपसे, क्या चल रहा है उनके दिल में, दिमाग में। तो एनर्जीज़ को मुझे, क्योंकि आपकी एनर्जीज़ भी जैसे स्ट्रक हो रही थी उसी टाइप से कहीं ना कहीं आपके जो पार्टनर है उनकी एनर्जीज़ को भी मैं यहाँ पर स्ट्रक होती हुई देख रही हूँ। Okay, bottom of the card यहाँ पर the world का है, वर्ड का बॉटम the card है जो कि कहीं ना कहीं फ्यूचर की तरफ भी इंडिकेट करता है, ठीक है। और पर्सन की तरफ से ये कार्ड आया है तो फिर आ, इस टाइप इस कार्ड को देखा जाए और इसकी एनर्जीज़ को रीड किया जाए तो मैं आपको ये बोलूँगी कि फ्यूचर में चांसेस आपके रिश्ते में मुझे तो बेहतर यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। खैर अभी देखेंगे कि प्रेजेंट में जो पार्टनर है उनकी मनोस्थिति क्या है आपको लेकर, उनकी फीलिंग्स आपको लेकर क्या है, क्योंकि फ्यूचर जो बॉटम ऑफ the card है उसके हिसाब से अगर चला जाए तो जो चीज़ें इस वक्त हो रही हैं आगे फ्यूचर में चीज़ें बहुत ज़्यादा चेंज होती हुई मुझे दिखाई दे रही हैं। सो लास्ट में मैं आपको एक उपाय भी बताऊंगी, अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन बहुत लंबे टाइम से आप फेस कर रहे हो तो क्या उपाय करें आप। <clears throat> तो पर्सन की तरफ से मेरे को यहाँ पर कार्ड ले लिए हैं मैंने, तो यहाँ पर आ, आप इस कार्ड को देख सकते हैं, टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड। टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड यहाँ पर कहीं ना कहीं इस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो पर्सन है, जो पार्टनर है आपके, चाहे मेल पर्सन हो चाहे फीमेल हो, चाहे इनके साथ आपका रिश्ता कोई भी हो, इस वक्त ये पर्सन भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में मुझे दिखाई दे रहे हैं। इनकी एनर्जीज़ भी मुझे काफ़ी ज़्यादा लो दिखाई दे रही है। सोर्ड्स की एनर्जीज़ आ रही है, ऐसा लग रहा है इस कार्ड को देखकर जो एनर्जीज़ मिल रही है कि इनका आ, मतलब इनकी लाइफ में <clears throat> कुछ ऐसे लोग हैं या कुछ ऐसे फैमिली मेम्बर्स भी हो सकते हैं या कोई थर्ड पर्सन भी हो सकता है जो कहीं ना कहीं मतलब होता है ना कि कुछ इनके अपने कुछ इनके अपने ही इनकी बातों को नहीं समझ रहे, ना ही सुन रहे हैं। मतलब हो सकता है कि इनकी फैमिली, क्योंकि फैमिली की एनर्जीज भी आ रही है कि परिवार के ही लोग हैं जो इनकी बातों को अंडरस्टैंड नहीं कर रहे हैं। ये पर्सन की एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा खुद के लोग हैं जो मतलब फैमिली के लोग हैं जो बिल्कुल इनकी बातों को इग्नोर कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं इन्होंने अगर आपके लिए बात की है, रिश्ते को लेकर बात की है, शादी को लेकर बात की है, क्योंकि बात तो उन्होंने ज़रूर की है, ठीक है। आपके पर्सन आपकी लाइफ में आना तो चाहते हैं, क्योंकि ten of swords sorry ten of cups है। टेन ऑफ कप्स इंडिकेट क्या कर रहा है? Ten ten of cups indicate ये कर रहा है कि ये जो पर्सन है ना, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेस तनाव ले रहे हैं, ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, रात रात भर ये सोते नहीं हैं, चिंता में रहते हैं और कहीं ना कहीं इस वक्त ये काफ़ी ज़्यादा परेशान भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। इनकी परेशानी यहाँ पर क्या है? इनकी परेशानी यहाँ पर ये है कि ये आपके साथ कांटेक्ट करना चाहते हैं। कप्स की एनर्जीज को देखा जाए तो एक सकारात्मक ऊर्जा मुझे यहाँ पर रिसीव हो रही है। अगर इनकी तरफ से देखा जाए तो ये पर्सन वापस से लौटना चाहते हैं आपके लाइफ में, ठीक है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर एनर्जीज़ को अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं आपके साथ बहुत आगे जाना चाहते हैं फ्यूचर में, आपके साथ अपना रिलेशनशिप भी रखना चाहते हैं, रिश्ता भी रखना चाहते हैं। और इस वक्त अगर आपके बीच में नो कॉन्टैक्ट स्थिति दिख रही है, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन दिखाई दे रहा है, तो ये काफ़ी ज़्यादा मुझे अपसेट भी दिखाई दे रहे हैं। इनकी एनर्जीज़ को देखकर साफ दिखाई दे रहा है कि ये खुश नहीं है। थर्ड पार्टी सिचुएशन इफ़ अगर है, फैमिली है या फिर कोई अदर पर्सन है, तो काफ़ी ज़्यादा ये उस चीज़ को लेकर तनाव में है आपके पर्सन। और ये थर्ड पार्टी से मतलब एनर्जीज यहाँ पर ये भी कह रही है, कुछ लोग ऐसे हैं जो सामने से इनके सामने बहुत अच्छे हैं और पीठ पीछे, इनकी पीठ के पीछे इनकी बहुत ज़्यादा बुराइयां करते हैं या फिर कुछ ना कुछ ऐसा करते हैं जिससे आपके और इनके रिश्ते में डिस्टर्बेंस आ गया है। दूसरी चीज़, इनके और आपके बीच में जिसने भी डिस्टर्बेंस करवाया है, जो भी फैमिली का व्यक्ति है या कोई थर्ड पर्सन है, उसकी असलियत या उसके सीक्रेट्स आपके पर्सन जान चुके हैं। इस चीज़ को भी मैं यहाँ पर देख रही हूँ। और मोस्टली जो एनर्जीज मुझे मिल रही है, इनके खुद के कुछ ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा इन्हें ये दावा करते हैं कि मेरे से ज़्यादा अच्छा इन तुम्हारे लिए कोई नहीं है, ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा सामने से इनके बहुत फेथफुल है और बहुत ज़्यादा इनकी लाइफ में इन्वॉल्वमेंट भी देते हैं, ठीक है। और कहीं ना कहीं इनके सामने ये कोशिश करते हैं जताने की, बताने की कि उनसे ज़्यादा इनका कोई अपना नहीं है, ठीक है। बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा मतलब कहीं ना कहीं ये कोशिश करेंगे, सारी चीज़ों को कोशिश करेंगे बताने की, लेकिन नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आपके पर्सन को, क्योंकि सोर्ट्स है, टेन ऑफ सोर्ट्स है, तो सामने से जो चीज़ें हो रही हैं वो तो हो रही थी, लेकिन पीठ पीछे इनके जो चीज़ें हुई ये जो थर्ड पार्टी का असली चेहरा, असलियत थी, वो उनके सामने आ चुकी है और अब इस इंसान को पछतावा हो रहा है, बहुत ज़्यादा पछतावा हो रहा है और इनको कहीं ना कहीं इस चीज़ का अफसोस हो रहा है कि इन्होंने आपके साथ रिश्ते को जो है वो ब्रेक कर दिया या फिर कुछ चीज़ें ऐसी हुई है गाइज इनके और आपके बीच में, जिन चीज़ों को सोचकर अब ये पछताते हैं। बहुत लंबा टाइम मुझे लग रहा है कहीं कहीं तो नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन का हो चुका है। मैरिज को लेकर काफ़ी ज़्यादा ड्रीम्स थे आपके, या तो आ, इनकी इस एनर्जीज़ को देखें तो कप्स है ना भाई, तो कप्स तो एक इमोशनल एनर्जीज़ को रिप्रेजेंट करता है। मतलब अगर ये जो कप्स है ना, मतलब इनकी भावनाओं को देखिए आप अपने पर्सन की, ठीक है। नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में आज भी, इवन अगर इस वक्त भी देखा जाए तो नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में आपके पर्सन इमोशनली तौर पर आपसे जुड़े हुए हैं, वो आपसे बात करना चाहते हैं, अपने और आपके रिश्ते को ठीक करना चाहते हैं। इस वक्त की प्रेजेंट सिचुएशन यहाँ पर ये आ रही है कि आपके पर्सन हर वक्त आपके बारे में सोचते रहते हैं, वो बहुत ज़्यादा इमोशनली उनकी फीलिंग्स आपके लिए है। दूसरी चीज़, बहुत ज़्यादा ट्रू फीलिंग्स भी उनकी आपके लिए मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। जो ड्रीम्स उन्होंने अगर आपके साथ शादी को लेकर ड्रीम्स देखे थे, मैरिज को लेकर कोई भी कमिटमेंट किया था या फिर सोचा था कि वो शादी करेंगे तो आपसे ही करेंगे, या फिर उनके और आपके बीच में जो रिलेशनशिप था वही काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ चुका था, क्लोज़ हो चुके थे आप, उम्मीदें बहुत थी आपके रिश्ते में, इस टाइप की एनर्जीज यहाँ पर मिल रही है कि जैसे आ, आपको लेकर आ, मतलब आ, आ, कहीं कहीं कुछ जिम्मेदारियां हैं इनकी आपके लिए, तो हो सकता है कि क्योंकि कहीं कहीं जो वाइब्रेशन फील हो रही है उसमें आ, या तो आप या आपके पर्सन किड्स को भी टेक केयर कर रहे हैं, तो ऐसी भी एनर्जीज आ रही है। या फिर कहीं कहीं आपके जो ड्रीम्स थे वो साथ में स्टेबल होने के, फैमिली के, किड्स के, लाइक फ्यूचर, पूरा फ्यूचर प्लान, पूरी फ्यूचर प्लानिंग थी। तो यहाँ पर ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है और अभी आपके पर्सन इस वक्त आपको मिस कर रहे हैं और तो और आपके और अपने रिलेशनशिप को बैलेंस में लाने की पूरी कोशिश भी कर रहे हैं। इस चीज़ को भी मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि जो आपके पर्सन है वो आपके साथ अपने रिलेशनशिप को बैलेंस में लाना चाहते हैं पूरी तरीके से, और वो ये कोशिश कर रहे हैं कि उनके साथ आपका जो रिश्ता है वो बैलेंस में हो जाए पूरी तरीके से। तो यहाँ पर जो एनर्जीज़ मुझे दिखी आपके पर्सन की और आपकी, तो मैंने आपको बताई है। और अब हम, अब मैं देखूँगी कि भाई आपके रिश्ते में पॉजिटिविटी कब तक आएगी, क्या ये कोई एक्शन लेंगे, क्या अगर लेंगे एक्शन तो कब तक लेंगे, और अगर इनका कोई कॉल या मैसेज है तो वो कब तक आएगा, तो इस चीज़ को देखेंगे। तो यहाँ पर दो कार्ड भी आप देख रहे होंगे और आप सोच रहे होंगे कि मैम ने ये दो कार्ड रीड नहीं किए हैं। ये दो कार्ड जो मेरे को मिल रहे हैं इस इस टाइम पर, इस समय पर एक पॉजिटिव वाइब्रेशन को मुझे बता रहे हैं, एक एनर्जीज, बहुत ही पॉजिटिव एनर्जीज को बता रहे हैं।
First card is sun and second card the star. Sun का कार्ड एक पॉजिटिविटी को लेकर आ रहा है आपकी लाइफ में, एक सकारात्मकता को लेकर आ रहा है जो कि आपके पर्सन की साइड से आएगी। यस, इस कार्ड में जो ऊर्जा मुझे दिखाई दे रही है उसके हिसाब से देखें द स्टार का कार्ड क्या कह रहा है। द स्टार का कार्ड ये कह रहा है कि जो आप अपने पर्सन से चाहते हैं, अपने पार्टनर से चाहते हैं, चाहे वो पर्सन आपका हस्बैंड वाइफ हो या उनके साथ कोई रिलेशनशिप लव लाइफ हो या फिर कोई और रिश्ता हो, तो अगर आपको चाहते हैं कि भाई वो इंसान खुद स्टेप ले और खुद कॉल करे, खुद मैसेज करे, खुद अपनी जिम्मेदारियों को समझे, पूरी तरीके से साथ निभाए, जो वादे किए उनको ठीक करे, तो डेफिनेटली वो इच्छा आपकी पूरी होती हुई मुझे इस कार्ड में दिखाई दे रही है। और अगर अभी आप मुझसे जुड़े हैं तो समझ लीजिए कोई ना कोई एनर्जीज होगी आपकी, तभी आप जुड़े हैं इस वक्त। तो ये द स्टार का कार्ड आपकी इच्छा पूर्ति को बता रहा है, जो आप चाहते हैं अपने पर्सन से, सोचते हैं कि हाँ ये साथ दें तो सब कुछ ठीक हो जाए, तो डेफिनेटली आपके पर्सन जो है वो आपका साथ देंगे। पूरी तरीके से पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में मुझे आती हुई दिखाई दे रही है। <clears throat> तो अभी ले लेते हैं यहाँ पर कुछ कार्ड्स और देखते हैं। तो मैं राशियाँ पहले लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगी। तो राशियाँ यहाँ पर जो मुझे दिख रही हैं मैं रीड कर लेती हूँ उन राशियों को। तो यहाँ पर है एक्वेरियस, कैंसर है, साजिटेरियस है, जेमिनी है, लिब्रा है, टॉरस है, कैप्रिकॉन है और वर्गो है। ओके, सो यहाँ पर मुझे ये राशियाँ एंड पाइसेस ऑल्सो राशियाँ यहाँ पर दिखाई दे रही है। अल्फ़ाबेट मुझे कुछ दिखाई दे रहा है, मैं उन अल्फ़ाबेट को बोलना चाहूँगी। अल्फ़ाबेट के है, आर एस है, एन है, ई एल है और यहाँ पर आपका टी है, पी है और एच है। तो ये अल्फ़ाबेट मुझे मैंने जो है यहाँ पर देखे हैं। और मैंने हमेशा आपको इस चीज़ के लिए बोला है कि अगर आपको अपनी राशि नहीं पता है, चंद्र राशि पर मैं ये राशियाँ बताती हूँ, नहीं पता है तो फिर आप अपना सन साइंस यानी कि जो नेम राशि होती है उससे इस रीडिंग को देख सकते हैं, नो प्रॉब्लम, कोई उसका वो नहीं है। तो आप अपनी नेम राशि से या फिर अगर आपको पता है कि आपकी चंद्र राशि कौन सी है, मून राशि कौन सी है आपके पर्सन की, तो फिर बहुत ही बढ़िया बात है, नहीं तो आप नेम राशि से देख सकते हैं। अल्फ़ाबेट भी मैंने बता दी। तो चलिए, एंड टाइमलेस रीडिंग है, इस चीज़ को भी बता रही हूँ। तो अभी देख लेते हैं कुछ आगे की एनर्जीज। वैसे फ्यूचर तो मैंने देखा है तो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव मेरे को फील हुआ है और अभी देखेंगे आ, आगे की एनर्जीज क्या है। और अगर आप मुझसे रीडिंग लेना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, Tarot card reading, जन्म पत्री कुंडली बनवाना चाहते हैं या फिर उपाय के बारे में कांटेक्ट करना चाहते हैं तो मेरे नंबर पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा नंबर है nine five four zero one one nine six five zero. इस नंबर पर ओनली मैसेज कीजिएगा, अपॉइंटमेंट फिक्स कीजिएगा और मुझसे बात कीजिएगा अगर आप चाहते हैं रीडिंग लेना या फिर मुझसे बात करना। तो आप मेरी सपोर्टिंग टीम मिलेगी इस नंबर पर, अगर अभी अपॉइंटमेंट अवेलेबल होगा तो आपको ज़रूर मिलेगा। तो चलिए देख लेते हैं आगे की एनर्जीज़ क्या है आपकी और किस टाइम पर आपकी पर्सन जो है वो आपको कॉल कर सकते हैं और क्या एंजल साइन जो है वो आपको दिखाई देंगे अगर आपका REUNION के करीब आप हैं। सो, चलिए, सो आई होप मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप अगेन एंड अगेन नाम ले लें ताकि मैं जो आपको REUNION की साइन बताऊँ वो साइन जो है वो आप सुने तो आप नाम लेकर अपने जो भी पर्सन है उनका नाम ज़रूर ले लें। सो, देखते हैं क्या एनर्जीज बन रही हैं और क्या साइन जो है वो आपके सामने आएंगे अगर आप REUNION के नज़दीक हैं। देखिए, पहले तो मैं सबसे पहले आपसे बोलूँगी कि बहुत जल्द आपके आपके पर्सन जो है वो अनब्लॉक करने वाले हैं, क्योंकि सबसे पहले मुझे यहाँ पर यही कार्ड नज़र आया है एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग। सबसे पहले मुझे यहाँ पर यही कार्ड नज़र आया है पूरी तरीके से, the outsider का कार्ड है। इसका मतलब कहीं ना कहीं एनर्जीज, दूसरा कार्ड आया हुआ है कंप्लीशन का, मतलब पूरी तरीके से चीज़ें जो आपकी डिस्टर्बेंस था, जो निगेटिविटी थी, जो थर्ड पार्टी इशू था वो ख़त्म हो चुका है, या फिर कहीं ना कहीं आपके पर्सन जो है वो उन चीज़ों को समझ चुके हैं, अंडरस्टैंड कर चुके हैं। आप यहाँ पर ये कार्ड देख लीजिएगा तो काफ़ी ज़्यादा आपको जो है वो समझने में आसानी हो जाएगी कि जो पर्सन है उनके मन में आपको लेकर नकारात्मकता थी या मिसअंडरस्टैंडिंग थी तो वो पूरी तरीके से दूर हो चुकी है, उन्हें समझ आ चुकी है, वो जान चुके हैं कि कहीं ना कहीं आप सही थे और वो चीज़ों को जो समझ रहे थे सही वो गलत थी। तो कहीं ना कहीं एक चीज़ है, साफ है कि पर्सन काफ़ी ज़्यादा अब भावनात्मक रूप से आपसे जुड़ रहे हैं, उनके दिमाग में मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो क्लियर हो रही है, क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन का का, का कार्ड है जो कि एक नई ऊर्जा का संकेत है, एक, एक पॉजिटिव एनर्जीज को यहाँ पर बताता हुआ मुझे यहाँ पर फील हो रहा है। दूसरी चीज़, अनब्लॉकिंग एनर्जीज आ रही है, यानी कहीं ना कहीं अगर आपके पर्सन ने आपको ब्लॉक किया तो बहुत जल्द, बहुत ही जल्द उनके साथ आपका कांटेक्ट होने वाला है और हर एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग अलग-अलग वो टाइमिंग हो सकते हैं। तो टाइमिंग जो रहेगी वो वन वीक से लेकर टू डेज, टू डेज से लेकर, सॉरी, टू डेज से लेकर वन वीक तक रहेगी, यानी कि अगले, यानी कि नेक्स्ट टेन डेज के अंदर अंदर अनब्लॉक कॉन्टैक्ट होगा। एनर्जीज अगर ये आपके साथ रेजोनेट हो रही है, करना क्या होगा आपको, ये चीज़ भी मैं आपको बता दूं कि अगर आप चाहते हैं कि आपका पर्सन आपको अनब्लॉक करे तो फिर आपको करना क्या है, आपको मैनिफेस्ट करना है और मन को बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रखना है आपको, क्योंकि अगर आप मन को पॉजिटिव नहीं रखेंगे तो जो मैं चीज़ बता रही हूँ ये आप तक नहीं पहुँचेगी और आप इसको रिसीव नहीं कर पाओगे और कहीं ना कहीं जो एनर्जीज़ है वो आप सेंड नहीं कर पाओगे। तो अगर आपके पर्सन ने आपको ब्लॉक किया हुआ है तो आप पॉजिटिव हो जाएं अभी से, इसी वक्त से, और कहीं ना कहीं आ, बहुत ज़्यादा ये सोचें, फील ये करें कि पर्सन जो है वो आपसे कांटेक्ट करेंगे, डेफिनेटली कांटेक्ट करेंगे। उन्होंने आपसे अनब्लॉक कर दिया और वो आपसे अब बात कर रहे हैं।
तो इस चीज़ को आपको मैनिफेस्ट करना है। आप मॉर्निंग में मैनिफेस्ट कर सकते हैं, फिर इवनिंग में कर सकते हैं, फिर अपने टाइम के अकॉर्डिंग भी आप उसको मैनिफेस्ट कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा पॉजिटिव मन से कि कहीं ना कहीं अगर आपने मन को ज़रा सा भी नेगेटिव किया, नकारात्मक किया, तो चीज़ें वर्क नहीं करती हैं। तो पॉजिटिव रहिए, हैप्पी रहिए और अपने यूनिवर्स के ऊपर पूरा भरोसा करिएगा। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। दूसरी चीज़, एंजल साइन आपको ज़रूर दिखना शुरू हो जाएंगे। फ्लावर्स का दिखना, रेड फ्लावर्स अगर आपको दिख रहे हैं और बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं, देखिए रेड फ्लावर्स अगर आपको, आप कहीं बाहर जा रहे हैं, आपको फ्लावर्स दिख रहे हैं रेड कलर के, गुलाब का फूल हो गया, कमल का फूल हो गया, या फिर कोई भी लाल रंग का फूल आपको दिख रहा है और पहले नहीं दिखता था, अचानक दिखाई देने लगा है, तो समझ लीजिएगा कि उनके साथ कनेक्शन जो है वो आपका जुड़ने वाला है। बहुत जल्द आप लोगों के बीच में कहीं ना कहीं कांटेक्ट होगा और जो रिश्ता है वो आपका स्ट्रांग होगा, मजबूत होगा। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा आ, मैं यहाँ पर एक चीज़ और भी देख आ, और भी मैं कहना चाहूँगी, कोई छोटी कन्या, आप घर से बाहर निकल रहे हैं, कोई एंजल, कोई छोटी कन्या भी अगर आपको दिखाई दे रही है सडन, जो कि पहले नहीं चीज़ें होती थी, लेकिन सडन कोई ऐसा चाइल्ड, कोई छोटी कन्या हंस रही है या बहुत ज़्यादा फेस उसका जो है वो ग्लो कर रहा है या आपकी तरफ देखकर बहुत ज़्यादा स्माइल कर रही है, तो भी कहीं ना कहीं एक लाइफ में एक संकेत होता है कि आपकी लाइफ में जो कमिंग डेज है उसमें एक पॉजिटिविटी आने वाली है। तो ये जो एंजल साइन है, फेदर का दिखना, फेदर का आपकी तरफ आना, ठीक है, आपकी तरफ आना फेदर का, ये भी REUNION का ही साइन है। उनकी जो एनर्जीज़ है वो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से आपके साथ कनेक्ट होगी, क्योंकि पर्सन जो है वो आपसे बात करना चाहते हैं, उनकी फीलिंग्स आपके लिए पॉजिटिव मुझे दिखाई दे रही है। फाइटिंग का कार्ड है, bottom of the card fighting का, तो कहीं ना कहीं चीज़ें जो है वो आपकी पॉजिटिव होंगी। आपके पर्सन खुद फाइट कर रहे हैं आपके साथ रिलेशनशिप को रखने के लिए। एक होता ना एफर्ट्स करना, हम अंदर अंदर फाइट करते हैं कि चीज़ें हमारी ठीक हो जाए, उन चीज़ों को ठीक करने के लिए हम मेहनत करते हैं, फाइटिंग का फाइट करते हैं, है ना, चीज़ों से लड़ते हैं। मतलब कहीं ना कहीं ये जो कार्ड है, आज हर समय कार्ड निगेटिव नहीं होता है, कभी-कभी कार्ड पॉजिटिव भी आता है, एनर्जीज पॉजिटिव करने के लिए। तो ये कार्ड जो है वो आपकी लाइफ में एक पॉजिटिविटी को लेकर आया है कि जो आप मेहनत कर रहे हो या जो आप पॉजिटिविटी ला रहे हो उसमें आपकी लाइफ में चेंज आएंगे। So guys, I hope so connect की होगी मेरी ये रीडिंग। कितना कनेक्ट कर पाते हो आप मेरी Tarot card reading को, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। एंड तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा।